योग अभ्यास करते हुए यदि कुछ चीजों को या कुछ गतिविदियों को अपने जीवन शैली में शामिल किया जाए और कुछ परिवर्तन किये जाए तो अभ्यासों के लाव और प्रभावों को कई हद तक और बढ़ाया जा सकता है ऐसी ही एक गतिविदिया एक कारे है शरीर के ओपर तेल की मालिश करना ऐसा करने से व्यायाम, आसन और प्रणायाम तीनों के ही अभ्यासों में लाव कई गुना तक बढ़ाय जा सकते हैं और उनके प्रभावों को भी बढ़ाया जा सकता है जब हम शरीर के ओपर तेल की मालिश करते हैं तो ऐसा करने से पूरे शरीर की मांसपेशियों को उरजा, शक्ती, प्रदान होती है रक्त का संचालन शरीर में ठीक परकार से उपाता है जिस से पूरा शरीर सुस्थ उरजवान बने रहता है सारा दिन आलस आने की समस्या या सुस्ती रहने की समस्या इस से भी निजात पाई जा सकती है और मांस्पेशियां लचीली बनती है जब इनके ओपर अच्छे प्रकार से तेल की मालिश की जाती है तो सारी मानस्पेशियां शरीर की लचिली भी बनती हैं, स्वस्त भी बनती हैं और शक्तिशाली उर्जावान भी बल्वान भी बनती हैं नहने से पहले, लगभग आदा घंटा पहले, सबताहा में दो से लेकर तीन बार तक हर व्यक्ति को पूरे शरीर के उपर सरसो के तेल, तिल के तेल, जैतून के तेल या अन्य किसी भी शुद तेल से मालिश करनी चाहिए जब हम शरीर के उपर मालिश करते हैं तो हमारी ये तवचा, स्किन, ओइल को अबजब करती है, तवचा जो है वो तेल को पीती है, जिसके परिणाम स्वरूप तवचा के भी कई सारे रोगों से बचा जा सकता है और तवचा को भी उर्जा और पोशक तत्वों की पराप्त जाते हैं, तो प्रयास करें कि शरीर के उपर मालिश करें, तेल से सबताहा में दो से लेकर तीन बार तो जरूर करें, ऐसा करने से आपके अन्य जीवन शैली में तो अन्य शारीरिक लाप तो प्राप्त होंगे ही साथी साथ योग अभ्यास जो करते हैं, उनके भी लाबों को कई हद तक बढ़ाया जा सकता है